देडी पंजाबी वेख रहे सारे ही दर्श कांदा बहुत बहुत स्वागत मैं हाव अंधना खरना तेला के हाजरा प्रोग्राम खास ख़बर एक नज़र ते रोजी तरह कभारा दियां खास-खास सुर्खियां ते विचार टर्चा करन देले असानाल स्टूडियो देविच मौजूद ने उग्गे पत्रका राजीव भासकर जी आउस सब तो पहला उन अपने आपनो और उस दिन आल ही केंदे कि मिन्टा दे विच ही जड़ी एपस ने ओ मतलब कहलो कि और नादा साम होक गया है ना बंध होगी ते की सोच देओ इस खबर बारे की कहाणा चाते पहले एनाउंस्मेंट होई है कि अठाई तरीक नूँ शामी चार वजे जड़े आठाई साल तो द द मिली ़े नाट कि अठाउरा साल तो वद्द लोग ने यॉद्द और उस ने एठारा तो पैंताली कूंकि पहले हर वर्ग दे हर उम्र दे लोका नू लाई जारी है चलो ओ ते गल ठीक सीगी लाई जारी ही पहले वैक्सीन दे दाम दे उते एक रोश परकेट के था डिफरेंट पलिटिकल पार्टी ने और स्टेट गवर्वर्मेंट्स ने की अधे तिन रेट क्यों ने सुप्रीम कोट ने केंदर सरकार तो जवाब मंगया की वैक्सिन एक है उस तो बाद को वैक्सिन दे वी रेट आए वारां सो रुपे यानि उस तो भी ज्यादा रेट सीगे एदे उते कुछ राहत देंदे हुए कल कोवी शील्ड निर्माता सिरम इंसिजूट ने केंदर सरकार नू ते सो रुपे दा डिस्काउंट दे हुए तिन सो रुपे दी है वैक्सिन देंदा फैसला किता गया पर दुझे पासे जड़ी तुसी रेजिस्टेशन दी गाल कह रहे हो ओ तकरीबन मेरे ख्याल नल एक मिनट इच सताई लख लोग उस कोविन एब दे विच अपने आपनों र रिजिस्टर करा रहे सीगे और कुछ ही मिनटा तो बाद ओ एक तरीके नल क्रैश हो गई और एक करोड तेंती लोका ने ओदे उते अपने आपनों रिजिस्टर कराया और दुझे पासे सूबयां दी गाल करिये और पंजाब दी गाल करिये ते पंजाब ने ऐस वैक्सिन न बलकि कई सूबे दी सरकारा नूँ एगल साफ साफ कहती है कि पंदरा तरीक तो पहले वैक्सिन उना नूँ नहीं मिल सकती जद की रजिस्टरेशन शुरू होया कल और एक तरीक तो है वैक्सिन दी ड्राइव चलनी सीगी यानि वैक्सिन दी ड्राइव शुरू होन तो लए आस लगाई जा सकती है कि आन वाले टाइम इच एस वैक्सिन दी जड़ी बड़ी शौटेज आईगी और दुझे पास एक चंगी खबर भी सीगी कि रशिया ने एक मई नूँ एक वड़ी खेप वैक्सिन दी जड़ी हुने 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 उसी इंपोर्ट करनी पर ओ आके किद्धा डिस्टिबिट होंदी है उदा प्राइज की होंदा है हजे तक आई डिसाइड नी होया पर फिलहाल ऐस वैक्सिन नूँ अठारा साल ते उत्ते दे लोका नूँ बच्यानू यंग्स्टर्स नूँ लगना हजे पंदरा भी दिन होर लगन गे जड़ी स कि लग्ता है कि की सिती है और आछा डिना डिना लेचे की सिती होगी की त्यारीया हू ति फसलिवार जड ऐसे मिने ते लिड़ी सिटा से वाइसा करुना से लेयर लेक लिए शिरू होय से यह त तार्वेर्थां दि उम्मीद किति जारी सी अभिषिन मनिया जार्या कि पार the health system काफी कमजोर है और बड़ी छेती अगर है करोना ते जी नाल फैले आ ते जड़ी health services है गी हैं वो अपने आपीचे crash कर जान गी है चलो पिछले साल की ही तरीके नाल सांबे आ गया कम और क्योंकि नवी नवी शिरुबाद से गी और जद जनता कर फिव यहां lockdown लाया गया से पच्ची मार्चनू सिर्फ पांसो केस से गी है आज एक करोड लेड़ करोड तो भी वद केस बारत दे बिच है गी ने और ऑक्सीजन दी कमी जिस तरीके ना दिली वर गे शेयर यानि कैपिटल जड़ी राज़ानी साथे देश दी है गी है उत्थे ऑक्सीजन दी काट तैयारी पक्षों बड़े कमजोर जे रहे असी अचानक है एक साड़े वस्ते एक मुसीबत कहलो या एक महामारी कहलो साड़े सिर्थे खड़ी होगी तद असी एक्जाम दी तैयारी करन दी कोशिश कर रहे हैं कुछ खबरां एह भी आन दी है कि ब्राजील तो जर्मनी तो फ्रांस तो ऑक्सीजन दे कंटेनर आ रहे ने अमरीका तो भी आ रहे ने पर ओ लोकां तक हज़े तक नहीं पोँच रहे एगल भी टीवी या खबरां देखन तो साफ जाहिर हों दी है कि ऑक्सीजन प्लांट दे बार लोकां दी लाइन लाके खड़े होना और एथे तक कि शम्शान काटेयां दे विच भी जडी बॉडिज लाइन दे विच लगिया हुई है उना दे क्रिमेशन वास्ते एक बड़ी प्यानक तस्वीर साड़े सामने आई है जे ऐस सिचेशन नों छिती कंट्रोल नहीं किता गया ते पारत पूरे विच विच ऐस मिसमेनेजमेंट दे वास्ते एक बड़ा एक्जांपल बनके उबरेगा जो कि नहीं बनना चाहिए है क्योंकि ऐसी बड़े टाइम तो है कोशिश कर रहे हैं कि ऐसी अपने पारत दी छवी नों पूरे वर्ल्ड दे विच उत्ते करिये लेकिन एजड़ी हिस्थिती है गी है और जिस तरीके इसी कमजोर साबित हो रहे हैं करोना दे खिलाफ दी लड़ाई दे विच उ साधी शवी नों कुछ चंगी तरीके नाल पेश नहीं हो देरी और ऐस गल्दा इंतजाम करना उस सरकारा वस्ते बहुत दरूरी है और एक तदी पॉसिबल हो सकता है जब सुबेजी सरकारा और के करन और जद तक ब्लेम गेम चलदा रहेगा जबी उफलानी सरकार ने यह नहीं किता केंदर सरकार ने यह नहीं किता ऐस करके असी करोना दे खिलाफ लड़ाई नहीं लड़ सकते जद तक टीम वर्क नहीं बनेगा तद तक करोना दे खिलाफ लड़ाई नहीं लड़ी जा सक महाराश्ट्र देविच लॉक्डाउन वदा आन दी रिडियो गल हो रही है और इस दिनाल ही क्या जा रहा है कि एक सो पंजास जिल्यान देविच लॉक्डाउन आणावले समय चे लाया जा सकता है क्योंकि बहुत सारी यहां अपमावावा भी फैयल दिया ने बहुत सारी इस होई चैनल है पर हर चैनल दे विच ओ प्यानत तस्वीर देखी जा सकती है और पारत दी स्थीति एदा दी बनी होई है कि ऐस सिच्वेशन अगर थोड़े टाइम भी होड चल गी कि तकरीबन हेल्थ सर्विसिस पूरी दुनिया दे विच ए मनिया जाएगा कि पारत दी सब तो गती दे नाल करोना दा वदना और साड़ी हेल्थ सिस्टम दा चर्माज बिल्कुल कॉलैप्स कर जाना वो अपने आप इच बड़ी खतरनाक सिती है और दुझे पासे हाई कोट या सुप्रीम कोट दा इंट्रिवीन करके सरकारा नूं पामे उस उबेदी सरकारा होन या कें इंदर सरकार होई ऐ गाल कहना कि आज दे एक इलाबाद हाई कोट दी खबर वी चेपी होई है जिदे विच ऐ क्या गया है कि उन्हेंने हाथ से जोड़के यूपी दी सरकार नूं बिंती किती है कि कंप्लीट लॉगडाउन ला दिता जाए और ऐ भी खबर चपी है कि एक सो लॉगडाउन एक्सेंड किता गया है बैंगलोर करनाट का जड़ा हजे करोना दे प्रती काफी पिछे चाल रहा ही गा आज करोना दे विच सब तो ज्यादा रफ्तार ही करनाट का ने फड़ी है यानि जेडे सुबह हजे असी समझ दे सी कि सही ने ओह उन सब तो ज्यादा क सब्स्तार फाट रहे ने एक बड़ी चिंता जनक सिती है जट तक इनू कंट्रोल नहीं किता जाएगा या अपनी हैल्थ सिस्टम नू स्टेंथन नहीं किता जाएगा एक खत्रा पूरे देश बस्ते बन्या रहेगा और करोना हवा विच है एक नवी स्टेडी दी रिपोर् पान दी लोडनी है लेकिन जे पीड़फार वाले लिए जान दे ओ थे ही मास्क पाऊ और दुझे पस्टे साढ़े देश देश दे विच आए कि तुसी अपने कर्दे विच भी है गयो है तो उसी आनू मास्क पाना जरूरी है जे कार दे विच अकल्ले भी जान देवते तो वैक्सिन दे मुद्धे ते छे तरीके दी वैक्सिन हो रान दी उमीद दे नाल ऐ किया जा सकता है कि शायद आन वाले टाइम इस तिती थोड़ी जी बैतर हो सब्ड़ी जी हुन जेकर गल करिये पंजाब दे सियासत दी ता पंजाब कॉंग्रेस दे विच अंदरूनी खिच तान लगातार चल रही है बैदभी मामनिन लेके ब्यान बाजी रड़ी ये लगातार हो रही है की सोच दे उस मसले ते 2017 दे एलेक्शन दे वेच अगर तुसी मेन मुद्धियां दी गल करो ते दो या तिन मुद्धिय मेन सिगे एक बेदभी कांड भी सब तो वड़ा मुद्धा सिगा की 2015 दे वेच जड़ी बैबल कला दे वेच या कोट का पूरा दे वेच गोली कांड होया सिगा या उस तो अ दे डे टू डे प्रोसीडिंग्स तक रीबन अखबारां दी सुर्खियां बंदीरी नो चलान पेश होये हुन दसमा चलान पेश हो रहा होना सिगा उस तो पहले एक हाई कोट ती जजमेंट आ गई और हाई कोट ती जजमेंट ने ओ जड़ी सारी सिट दी डेलिबरेशन सी होना नो रद करता और केंदर सरकार सुबेजी सरकार नो है हिदायद देती के नवे सिरत तो सिट बनाई जाए और ऐस सारी जड़ा कारे जड़ा सिस्टम चल रहे हा सी गया एदे विच बार-बार कैप्टन अमरिंदर सिंग होना दे अक्सरा इलजाम लग दे सी कि वादलना थी उमीद उना तो कितनी जारी थी कि भी आजा अगर मेरे खिलाफ एलेक्शन लाडने है तो लाड़ो जड़ी पॉलिटिकल पार्टी जाना जाओ हुनते आमने सामने होगे यानि आमने सामने हों तो बाद कल परगर सिंग होना दे भी प्रेस कॉंफेंस करके अपनी पूरी कैप्टन मरिंदर सिंग थे खिलाफ एक तरीके नल मूँ खोलेया और ऐवी गल कही कि अगर कैप्टन मरिंदर सिंग उना थोड़ा जावी बयाम है ते ओ अपने जितन दी प्रॉबैबिलिटी दे कोई सर्वे करा लें जे उनना लगदा है कि जित सक देने तो उस तो बाद दो जी गल उना दा ऐगल कहना कि कैप्टन मरिंदर सिंग दे ऐस बयान दा जवाब देंदे हुए उनने क्या कि अगर नवजो सिंग सिदू पते आले तो मेरे खिलाफ लड़ना चांदे लड़ लड़ने ऐ गलना करन दी कोई लोड नी सी गी और हुन मैनू लगदा है कि कॉ गोजर बाई दे लेक्षना दे वीचे एदा असर साफ साफ देखनू मिल सकता। झाले तेन देखनू